नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। हरियाणा विधानसभा चुनाव में सरगर्मियां बढ़ने लगी है। मिशन 75 टारगेट लेकर के मैदान में उतरी बीजेपी ने कांग्रेस के दिग्गजों को घेरने के लिए एक से बढ़कर एक रणनीति बनाई है और उसके निशाने पे कांग्रेस के बड़े नेता हैं। कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला इसी कैटेगरी में हैं जिनको हर हाल में बीजेपी इस बार हराना चाहती है और कैथल से इस बार उनकी नैया मझधार में दिख रही है, क्योंकि कांग्रेस में हरियाणा में जितने नेता हैं उतने ही गुट, रणदीप सुरजेवाला भी एक गुट का नेतृत्व करते हैं। तो कैथल के यदि जातीय समीकरण को और इस सीट के इतिहास को देखेंगे तो पाएंगे कि एक बार को छोड़ करके 1977 को छोड़ करके यहाँ पे या तो कांग्रेस या फिर लोकदल का दबदबा रहा है। इस बार क्या परिदृश्य बन रहा है, कैसी तस्वीर बन करके उभरेगी, किस तरह से रणदीप सुरजेवाला को घेरा जा रहा है, तो उसमें जो है रणदीप सुरजेवाला को इस हिसाब से घेरा जा रहा है कि आपको याद है जींद में ये जा कर के बाई इलेक्शन लड़ गए थे। कहा तो ये जाता है कि इन्होंने इनको लड़ाया गया ताकि ये ऑलरेडी ये जब विधायक थे तो इनको वहाँ से लड़ने की क्या ज़रूरत थी। रणदीप सुरजेवाला लड़ना भी नहीं चाहते थे, लेकिन इनको लड़ाया गया और वहाँ से चुनाव हार गए। चूँकि मीडिया विभाग के एक प्रमुख हैं, मुख्य प्रवक्ता हैं, इसलिए राष्ट्रीय नेताओं में शुमार होने लगा है। हरियाणा सरकार में मंत्री रह चुके हैं और जो है लगातार विधायक हैं। तो इस बार जो बीजेपी ने क्या किया है कि इनको घेरने के लिए आ, 2000 से 2005 तक विधायक रहे, भाजपा ने इनेलो सरकार में वर्ष 2000 से 2005 तक विधायक रहे, लीला राम को मैदान में उतार दिया। लीला राम काफ़ी मजबूत कैंडिडेट है, आसु आ, ये सुनाम धन्य भी हैं, उधर उनके इलाके में अच्छा प्रभाव है। तो इस तरीके से जो कैथल की सीट है ये पिछले 15 साल से सुरजेवाला परिवार के पास ही है। बस 2005 में नरवाना सीट छोड़कर कैथल से शमशेर सिंह सुरजेवाला पहला चुनाव लड़े, आ, उस चुनाव में सुरजेवाला विजयी रहे। इसके बाद वर्ष 2009 और 2015 के चुनाव में कैथल से रणदीप सुरजेवाला जो है विधायक बने। तो इनका जो है पिछले तीन चुनावों से इस पे इस सीट पे इस परिवार का दबदबा है, यानी सुरजेवाला परिवार का। और अब जो है उनके सामने दिक्कत पेश की जा रही है कि जिस तरीके से इनको लीलाराम को बीजेपी ने उतारा है, तो ये अब कह सकते हैं कि जिस परिवार का पंद्रह साल से इस पे दबदबा है आ, वो सीट इन्हीं के मानी जाएगी, एक तरह से गढ़ बन गया है। इसी गढ़ को भेदना है इस बार बीजेपी को, तो इसीलिए उसने जो है लीलाराम को उतारा है। देखते हैं क्या बनता है, क्योंकि जहाँ जहाँ जाट बहुल सीटें हैं वहाँ पे बीजेपी को दिक्कत है, क्योंकि माना यह जा रहा है कि बीजेपी से जाट नाराज़ हैं। तो बीजेपी क्या करती है, क्योंकि नन जाट को उसने सीएम बना करके नया एक्सपेरिमेंट किया था, तो बीजेपी क्या करती है कि कुछ ना कुछ ऐसा करती है जिससे जाट वोटों का बंटवारा हो जाए। तो इस बार भी वही होने जा रहा है, जाट वोटों का बंटवारा होने जा रहा है और इस इसका फ़ायदा जो है लीलाराम को मिल सकता है, क्योंकि नन जाट जो माना जा रहा है वो बीजेपी के साथ है और जाट वोटों का यदि बंटवारा हो गया तो स्वाभाविक है कि उसका फ़ायदा मिलेगा। हालांकि जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने रणनीति तैयार की है और जिस तरीके से सोनिया गांधी ने एलेवेंथ आवर में उनको कमान दी, उसका भी असर हरियाणा के इस चुनाव में साफ साफ दिख रहा है। क्योंकि जो अशोक तंवर थे, जो पहले प्रदेश अध्यक्ष थे, वो वाल्मीकि समुदाय से हैं और वाल्मीकि समुदाय जो है माना जाता है बीजेपी का वोट बैंक। तो ये कहा जा रहा था कि उनके प्रदेश अध्यक्ष रहने न रहने से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि वाल्मीकि तो बीजेपी को वोट करते हैं, लिहाजा जाट को सामने लाया जाना चाहिए ताकि जाट बहुल ये जो प्रदेश है वो उसको एक रहनुमा दिखाई दे, एक नेतृत्व दिखाई दे और फिर वो एक नेतृत्व के छत्र छाया में इकट्ठे होकर के और उनको सपोर्ट करे। तो इसी रणनीति के तहत इनको ले आया गया। अब देखते हैं आगे क्या रिजल्ट बनता है, जो भी होगा इसमें अपडेट। जैसे चुनावी माहौल थोड़ा और गरमाएगा, कैथल की और कोई नई तस्वीर उभरती हुई सी दिखेगी तो ज़रूर हम अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।